हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। लास्ट लेक्चर में हमने इसमें जो 6.3 एक्सरसाइज है न्यू एनसीईआरटी में, और जो पुरानी बुक होगी तो 6.5 एक्सरसाइज होगी, जिसमें मैक्सिमम मिनिमम मैंने सारा कॉन्सेप्ट आपको समझा दिया था और एक क्वेश्चन भी हमने कर लिया था इस एक्सरसाइज का। ठीक है, तो हमने वहाँ पे यही सीखा था कि कोई भी फंक्शन में अगर हमें मैक्सिमम या मिनिमम का कोई वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो हमें इसको एक बार डेरिवेटिव करना है, उसको जीरो करके एक्स की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है, और उसके बाद सेकंड ऑर्डर डेरिवेटिव करना है। अगर वो नेगेटिव आया तो मैक्सिमा, पॉजिटिव आया तो मिनिमा। ठीक है, तो ये सीखा था हमने। लेकिन अब जो सेकंड क्वेश्चन है ना, लेकिन इसमें मॉड दे रखा है, देखो ज्यादातर क्वेश्चन मॉड वाले हैं। ठीक है, तो मॉड हो या साइन एक्स से रिलेटेड क्वेश्चन हो, तो मेरा कहना इसमें यह है कि आप इसको लॉजिक वो वाला यूज करें जो आपने इलेवेंथ में सीखा, रिलेशन फंक्शन में रेंज वाले क्वेश्चंस, क्योंकि रेंज में भी तो मिनिमम और मैक्सिमम की हम बात करते हैं, क्योंकि तो इसको डिफरेंशिएशन कैसे करोगे, फिर तो इसको ब्रेक करना पड़ जाएगा। मतलब आपको पता है मॉड जो है वो दो पार्ट में ब्रेक होता है, तो वो थोड़ा लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। तो पर्टिकुलर मॉड वाले क्वेश्चंस को छोड़कर वो सेकंड क्वेश्चन की मैं बात करूं, इसके बाद जितने भी थर्ड क्वेश्चन होंगे, फोर्थ होंगे, वो हम उसी लॉजिक से करेंगे जो मैंने आपको लास्ट क्लास में सिखाया था, और फर्स्ट क्वेश्चन भी उसी मेथड से हमने किया था, और आगे भी हम फ्यूचर में उसी मेथड से ही करने वाले हैं। लेकिन जब अगर आपको मॉड वाला क्वेश्चन मिल जाए तो आपको थोड़ी सी अलग अप्रोच रखनी है, यहां विदाउट डिफरेंशिएशन कर लेना है। कैसे करना है वो मैं आपको सिखा देता हूं। देखो मॉड वाले क्वेश्चन के लिए बस आपको एक बेसिक रूल पता होना चाहिए कि मॉड एक्स की जो वैल्यू होती है वो जीरो से बड़ी होती है, जीरो के बराबर होती है, बस इससे ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाते हैं। ठीक है, जैसे पहला क्वेश्चन है, पूरा क्या है, find the maximum and minimum minimum value of the following function. तो फर्स्ट पार्ट में अगर मैं बात करूं तो हमें F(x जो दे रखा है mod x plus two minus का वन। अब मुझे इसकी मतलब मिनिमम है तो मिनिमम बताओ, अगर मैक्सिमम है तो मैक्सिमम बताओ, कोई या दो, दोनों तो लोकल मैक्सिमम तो पूछ नहीं रहे, तो देखते हैं क्या आता है इसमें। तो आपको बेसिक रूल ये लगाना कि मॉड की वैल्यू जीरो से बड़ी होती है, तो यहां मॉड कौन सा है, एक्स प्लस टू है, तो आप क्या करोगे, mod x plus two greater than equal to zero से स्टार्ट करोगे। अब यहां पे जो भी है माइनस वन है प्लस वन है उसका यूज कर लो, माइनस का वन है तो दोनों साइड माइनस वन कर लो, तो हमें पता लग गया कि इसकी वैल्यू माइनस वन से बड़ी है या माइनस वन के बराबर है। तो आप बताओ इसमें हमें मिनिमम वैल्यू मिलेगी या मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी? तो आप कहोगे सर देखो माइनस वन से स्टार्ट हो रहा है और फिर कुछ भी हो सकता है, तो मिनिमम तो माइनस वन है लेकिन मैक्सिमम का कुछ पता नहीं है, तो बस पता लग रहा है। तो इसका मतलब इसका मिनिमम वैल्यू जो है, ठीक है, हमसे क्या पूछा था, find the maximum and minimum value, तो मिनिमम वैल्यू जो है वो कितना आ गया, माइनस वन और नो मैक्सिमा, मैक्सिमा नहीं मिल पाएगा क्योंकि हमें पता ही नहीं चलेगा, इनफाइनाइट तक जा रहा है, हमें पता ही नहीं वो कितनी वैल्यू आएगी। तो इसका आंसर हो जाएगा क्या, इसका आंसर हो जाएगा मिनिमम वैल्यू माइनस वन और मैक्सिमम हो गया प्लस वन। तो सेकंड का ये देखो, आप अगर अपनी एनसीईआरटी में देखोगे तो लिखा है नो मैक्सिमम वैल्यू, तो आप लिख देना नो मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का वन। ठीक है, तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं। नेक्स्ट देखते हैं सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में हमारे पास है जी एक्स जो है वो गिवन है मॉड एक्स प्लस वन और माइनस बाहर है प्लस का थ्री। तो आपको तो सबसे पहले क्या करना है, इस मॉड का रूल लगा लो जो मैंने बताया कि मॉड एक्स प्लस वन जो है वो जीरो से बड़ा होगा। ठीक है, मॉड वाले ग्रेटर देन जीरो कर दो। अब तुम्हें ये पता है कि अगर माइनस है तो हमें इधर माइनस चाहिए, तो माइनस करोगे तो इनइक्वलिटी क्या हो जाएगी, रिवर्स हो जाएगी। यानी कि माइनस करा अगर आपने यहाँ पे तो इनइक्वलिटी रिवर्स होती है। ठीक है, फिर हमें प्लस का थ्री चाहिए तो प्लस का थ्री कर देंगे दोनों साइड। तो आप देखो इसमें क्या बोला जा रहा है कि ये जो रिजल्ट है वो थ्री से कम है, मतलब अगर ये नंबर लाइन है थ्री इधर है तो थ्री है या थ्री से कम है, तो इसमें मैक्सिमम थ्री है। भाई अगर कोई तुमसे बोले थ्री या थ्री से कम तो मैक्सिमम तो थ्री होगा, तो मैक्सिमम वैल्यू तो इसमें मिल जाएगी, तो मैक्सिमम वैल्यू तो थ्री आ जाएगी, लेकिन मिनिमम हमें पता नहीं चल रहा क्योंकि माइनस इनफाइनाइट तक जा रहा है, कोई वैल्यू तो मिल नहीं रही है, तो no minimum value, no minimum value. समझ में आ रहा है? इस तरीके से ये क्वेश्चन करना है। यहाँ पे हम डिफरेंशिएशन यूज नहीं कर रहे, तो यानी आप याद रख लो ये चीज, मॉड वाले क्वेश्चन डायरेक्ट इस लॉजिक से कर लेंगे, मॉड एक्स ग्रेटर देन जीरो से, और बाकी सब हम डिफरेंशिएशन वाले लॉजिक से कर सकते हैं। अब जैसे थर्ड है, थर्ड आप डिफरेंशिएशन से भी कर सकते हो और साइन एक्स की रेंज के हिसाब से भी कर सकते हो। तो अभी तो हम रेंज उसी हिसाब से कर रहे हैं, रेंज के हिसाब से, जिससे आपको एक set of pattern question second में मिल जाए, बाकी आगे के जो क्वेश्चंस होंगे वो एक ही रूल से चलेंगे। तो थर्ड क्वेश्चन जैसे दे रखा है हम लोगों को कि H(x) जो है वो है साइन ब्रैकेट में टू एक्स प्लस फाइव। तो देखो बेसिक चीज पता है कि साइन एक्स हो चाहे sin2x हो चाहे sin 4x हो, कुछ भी हो, इन सब की वैल्यू माइनस वन से प्लस फाइव होती है, सॉरी प्लस वन होती है, not plus five, minus one से प्लस वन होता है। तो साइन का और कॉस का क्वेश्चन आए तो दोनों का आप इसी से कर सकते हो। अब आपको तो चाहिए प्लस फाइव, मतलब sin2x प्लस फाइव चाहिए, तो सब जगह प्लस फाइव कर दो, minus one plus five, sine two x plus five, one plus five, तो ये हो गया five minus one four, sine two x plus five, और ये आ गया सिक्स। तो यहां से आ गया फोर से लेके सिक्स तक आ गया। तो इसमें आपको मिनिमम भी मिल रहा है और मैक्सिमम भी। देखो मिनिमम फोर हो जाएगा, मैक्सिमम सिक्स हो जाएगा। तो minimum value equal to four, maximum value equal to सिक्स, ठीक है, मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू फोर और maximum हो गया सिक्स, समझ में आया? तो ये इस तरीके से हो जाता है। अब देखो नेक्स्ट भी साइन पी बेस्ड है, फोर्थ पार्ट जो है, फोर्थ में हमारे F(x दे रखा है mod sine four x plus three. तो स्टार्ट करते हैं sin फोर एक्स से। साइन फोर एक्स हो, साइन थ्री एक्स हो, sin टू एक्स हो, सबकी वैल्यू माइनस वन से प्लस वन, फिर प्लस का थ्री है तो सब जगह प्लस थ्री कर दो, तो sine four x plus three minus one plus three और यहाँ पे वन प्लस थ्री, तो ये तो हो गया फोर, ये हो गया two sine four x plus three. तो इसमें मॉड लगा है, तो अगर इसमें मॉड लगाऊंगा तो आपके माइंड में आएगा सर यहां क्या करेंगे, यहां कुछ नहीं करेंगे, यही रहेगा। अगर मॉड लगाने से तब फायदा होता, मान लो यहां पे माइनस होता फॉर एग्जाम्पल, तो वो जीरो, जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारा कुछ ऐसा आ रहा हो कहीं ना, साइन एक्स जो है कोई बोले माइनस टू से प्लस टू है, समझ ना, वैसे साइन एक्स तो हो नहीं सकता है ये, चलो माइनस वन से वन तो होता है ना साइन एक्स, तो माइनस वन से प्लस वन है। अब मैं जानना चाहता हूं मॉड साइन एक्स क्या होगा, तो इसमें तो मॉड का फर्क पड़ेगा, क्यों? अगर ये नंबर लाइन है और हमारा भी आंसर माइनस वन से प्लस वन है, लेकिन मॉड लगने से रिजल्ट नेगेटिव वाला रिजेक्ट हो जाएगा और ये हमारा बन जाएगा जीरो से वन। क्या बन जाएगा? मतलब नेगेटिव वाला पार्ट हटाना पड़ेगा क्योंकि मॉड पॉजिटिव कर देगा। लेकिन ये दोनों नंबर ऑलरेडी पॉजिटिव थे तो इन पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा मॉड लगाने से। जैसे टू की मैं बात करूं, टू पे मॉड लगाओगे क्या फर्क पड़ेगा? कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, समझ रहे हो? हाँ, माइनस टू होता तो वो प्लस टू हो जाता। तो फिलहाल इसकी रेंज आ गई टू से फोर, तो यहाँ पे हमें मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी टू, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू क्या मिलेगी, क्योंकि यहाँ टू है ना, और maximum वैल्यू क्या मिल जाएगी फोर, ठीक है, maximum वैल्यू क्या आ गई फोर। तो यहाँ बिना डिफरेंशिएशन के हम क्वेश्चन कर रहे हैं। अब आते हैं फिफ्थ पार्ट पे। तो एक बार आंसर भी मैं हमेशा चेक करता रहता हूँ जिससे आपको कोई दिक्कत ना आए, आप बड़े मतलब अच्छी फीलिंग है कि यार चलो समझ में आ रहे हैं सारे क्वेश्चन, बुक से मैच भी सर करवा दे रहे हैं, ठीक है। चलो फिफ्थ पार्ट में क्या है, H(x हमें गिवन है एक्स प्लस वन और x belong कर रहा है माइनस वन से वन में। चलो जो दे रखा वही कर लेते हैं। x की वैल्यू माइनस वन से प्लस वन है। अब देखो मैंने इक्वल टू नहीं लगाया, क्यों नहीं लगाया? क्योंकि यहां ओपन ब्रैकेट है, ठीक है। लेकिन मुझे तो x प्लस वन के बारे में जानना है, तो x प्लस वन करना है तो वन ऐड कर दो, तो वन ऐड कर दो, तो ये टू आ गया। सॉरी मैंने इक्वल क्यों लगा दिया, देखो x प्लस वन के बारे में जानना है तो minus one plus one, one plus one, तो x प्लस वन आ गया जीरो से लेके कितना टू। तो अगर x प्लस वन जीरो से टू है तो तुम्हें लग रहा होगा कि इसकी मिनिमम वैल्यू जीरो और maximum वैल्यू टू है, लेकिन ऐसा नहीं है। क्यों? इक्वल टू तो है ही नहीं। और अब समझना मेरी बात, इधर जीरो इधर टू है, मुझे लग तो रहा है कि maximum ये हो सकता है और मिनिमम जीरो है। प्रॉब्लम ये है कि जीरो आप ले नहीं सकते क्योंकि इक्वल टू नहीं है। और फिर जीरो से कम कितना लोगे? कोई कहेगा जीरो पॉइंट नाइन ले लो या जीरो पॉइंट वन ले लो, जीरो पॉइंट टू ले लो, सबके अलग अलग आंसर होंगे। कोई बोले maximum value one point nine ले लो क्योंकि टू से कम में क्या आएगा, तो कोई बोलेगा वन पॉइंट नाइन नाइन, तो क्लियर नहीं है क्योंकि ये इक्वल टू ना होने की वजह से। अगर इक्वल टू होता तो मिनिमम जीरो हो जाता, maximum टू हो जाता। अब इक्वल टू ना होने की वजह से अलग अलग आंसर आएंगे, तो भैया no maxima no minima, no minimum value और no maximum value, no maximum value. आया समझ में? तो इन क्वेश्चंस को आप इस तरीके से कर लेना, वो बेस्ट अप्रोच है, ठीक है। चलो अब चलते हैं, जो हमने सीखा था उसी को मैं।